चाय के साथ बढ़िया सा स्नैक हो तो चाय पीने का मज़ा ही दुगना हो जाता है। हेलो एवरीवन, एक बार फिर से स्वागत है आप सभी का HOME MEAL OP पर। और आज मैं आपसे शेयर करने जा रही हूँ एक ऐसे ही टी टाइम स्नैक की रेसिपी जो खाने में बहुत ही टेस्टी होता है और जिसे बनाना बहुत ही आसान है और इसे आप लंबे टाइम तक स्टोर करके भी रख सकते हैं। आज मैं आपसे शेयर करूँगी ग्रीन रिबन बनाने की रेसिपी और इसके लिए हमें बहुत ज़्यादा सामान की ज़रूरत भी नहीं है, ये घर में मिलने वाली चीज़ों से आसानी से बन सकता है। इसके लिए हमें चाहिए ऑल पर्पल फ्लोर यानी कि मैदा और पालक। पालक को हमने अच्छे से धोकर साफ करके काट लिया है। अब पालक को डाल देंगे एक ग्राइंडर जार के अंदर और इसके अंदर थोड़ा सा पानी ऐड करके इसकी अच्छी सी प्यूरी बना लेंगे। पालक को हमने अच्छे से ग्राइंड कर लिया है और अब स्नैक के लिए लगाएंगे डो। डो बनाने के लिए मैदे के अंदर डालेंगे टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक लगभग वन बाई फोर टी स्पून और थोड़े से कैरम सीड्स जिन्हें हाथों से इस तरह क्रश करते हुए इसमें डालेंगे। इसके साथ ही इसमें वन टेबल स्पून ऑयल बना मिलाएंगे मोयन के लिए। इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। मोयन इतना मिलाना है कि इसकी आसानी से मुट्ठी बन जाए। अब थोड़ी-थोड़ी पालक प्यूरी को इसमें मिक्स करते हुए टाइट डो लगा लेंगे। देखिए कितना टाइट डो हमने लगा लिया है। और अब इसके ऊपर लगाएंगे थोड़ा सा ऑयल और इसे ढककर आधा घंटा रेस्ट के लिए छोड़ देंगे। लगभग आधा घंटा हो चुका है और डो को अच्छे से रेस्ट मिल गया है। अब इसे इस तरह से उठाकर एक बार हाथों से मसलते हुए थोड़ा चिकना कर लेंगे और डो में से एक बड़ी सी लोई लेकर पेड़ा बनाएंगे और अब इस लोई को रोटी की शेप में बेल लेंगे। लोई को बेलकर हमने लगभग इतनी मोटी रोटी बना लिया है। इसे रोटी को बहुत ज़्यादा पतला नहीं करना है। और अब चाकू की सहायता से इसके इस तरह से लंबे लंबे रिबन्स कट कर लेंगे और इसी तरह सारे डो से रिबन बनाकर तैयार कर लेंगे। और जब तक हम रिबन्स बनाते हैं, हमने गैस पर ऑयल को गर्म होने के लिए रख दिया है।
जहाँ से इनका साइज़ बहुत ज़्यादा बड़ा लगे तो आप इन्हें इस तरह से सेंटर में कट करके छोटा भी कर सकते हैं इस तरह से। इसी तरह सारे रिबन बनाकर तैयार करेंगे। सारे डो को बेलकर और इस तरह से पट्टियों में कट करके हमने रख लिया है और अब इसे करेंगे डीप फ्राई। डीप फ्राई हमें लो मीडियम हीट पर करना है, क्योंकि यदि बहुत ज़्यादा हाई हीट पर इसे फ्राई करेंगे तो ये क्रिस्पी नहीं बनेंगे। तो ऑयल है वो गर्म हो चुका है। इस स्टेज पर इन पट्टियों को डीप फ्राई होने के लिए इसमें डाल देंगे। बीच-बीच में इन्हें इस तरह से पलटते रहेंगे ताकि ये चारों तरफ से एक सी सिक जाएं। यदि कोई पट्टी आपस में चिपक जाए तो घबराएं नहीं, जैसे जैसे ये पकेगी अपने आप ही सेपरेट हो जाएगी। सभी पट्टियों को फ्राई करके हमने किचन टॉवल पर निकाल लिया है ताकि जो एक्स्ट्रा ऑयल है वो किचन टॉवल एब्जॉर्ब कर ले। और देखिए ये कितने क्रिस्पी बने हैं। अभी इन्हें कम्प्लीटली ठंडा करके एयर टाइट कंटेनर में भरकर रखेंगे और जब चाहे तब इसका मज़ा लेंगे। आप इसे एक महीने तक भी स्टोर करके रख सकते हैं। तो कैसी लगी आपको ये स्नैक की रेसिपी? यदि अच्छी लगी हो तो प्लीज़ वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक और शेयर कर दें। और यदि आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर दें। आप चाहें तो मुझे इंस्टाग्राम पर भी फॉलो कर सकते हैं। Thank you.